हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house में एक और नए वीडियो लेक्चर के साथ। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं घर में window जो हम बनाते हैं या फिर window लगाते हैं, तो window को लगाने की क्या प्रोसीजर है, क्या तरीका है, ग्रिल हम कैसे लगाएं, किस तरीके से लगाएं, ये हम आज के वीडियो में देखेंगे। पहले ग्रिल लगाएं, फ्रेमिंग कहाँ पर करें, ये आज के एक छोटे से वीडियो में आपको सब कुछ सीखने को मिल जाएगा। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे रेड कलर का बटन दिखेगा, उसे दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये जो window है इसका ग्रिल हमने बाहर की तरफ लगाया है। क्या कारण है कि हमने बाहर लगाया है, ये चीज़ समझ लीजिए, क्योंकि आप भी अक्सर ये ग्रिल लगाते ही होंगे जो लोहे की होती है या फिर आप स्टील की लगाते होंगे। देखिए, पहले लगाने से ये फिक्स हो जाती है, बाद में लगाओगे तो आप इसे एंगल से कसना पड़ेगा या फिर आपको जो भी उसके नट बोल्ट्स होते हैं उससे कसना पड़ेगा, लेकिन लगाना आपको बाहर की तरफ है, जिससे क्या होगा कि एक घर की जो सेफ्टी होती है वो आराम से आपको मिल जाती है। घर में कोई भी कुछ भी नहीं करेगा, यानी कि जब भी जैसे कि चोर वगैरह से बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि चोर वगैरह ना आए, तो ये सारी समस्याएं भी दूर होगी। अगर चार इंच की पे लगा रहे हैं आप और अगर अंदर की पोजीशन पर हैं तो थोड़ा सा बाहर लगाएं, इतना मार्जिन अंदर छोड़ दें कि जो आपका window का फ्रेम रहेगा एल्यूमिनियम सेक्शन का वो आसानी से लग जाए। ऐसा ना हो कि आपने जब लगाए तो आपको एल्यूमिनियम सेक्शन लगाने की जगह ही ना बचे। और इसके नीचे देखिए कुछ गैप छूटा हुआ है, तो इसमें ग्रेनाइट लगाकर इसकी फ्रेमिंग थोड़ी बढ़ा दी जाएगी। आप बाकी जैसे कि यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर नौ इंच की दीवार है, बाहर की तरफ लगाया गया है और अंदर साइड जब प्लास्टर होगा आपका, यहाँ पर मोल्डिंग होगी ग्रेनाइट की, तो इसमें जो ट्रैक चलाएंगे हम यहाँ पर इस जगह पर, तो वो ट्रैक आपका अंदर की तरफ चलेगा, जिससे एक आपको सुविधा भी हो जाएगी और अच्छा भी रहेगा। तो जब भी अगर जैसे आप window लगा रहे हैं, ग्रिल लगा रहे हैं window में, बाहर की तरफ लगाएं, ये एल्यूमिनियम सेक्शन की बात कर रहा हूँ मैं। अगर मान लीजिए आप वुडन की लगाएंगे तो वुडन का फिर थोड़ा सा तरीका चेंज हो जाता है। अगर आप किचन पर लगा रहे हैं तो किचन में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो हाइट है वो साढ़े तीन फीट के आसपास रखें या फिर अपने इंजीनियर से कंसल्ट करें, ये विशेष चीज़ है। और बाहर की तरफ लगाएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.